मित्रों नमस्कार, मेरा नाम है rajendra Singh और आप देख रहे हैं View Point with rajendra। मित्रों, TGT, PGT और एलटी ग्रेड की कला विषय की परीक्षा में कला संस्कृति से संबंधित Current Affairs के अनेक प्रश्न पूछे जाते हैं। आज हम मार्च माह के कला संस्कृति के Current Affairs को प्रस्तुत कर रहे हैं। मित्रों, चैनल को लाइक सब्सक्राइब करने के साथ अपने विचारों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और यह भी बताइएगा कि आप कहां से ये चैनल देख रहे हैं। तो फिर आइए जानते हैं मार्च माह के कला घटनाक्रम के बारे में। मध्य प्रदेश सरकार ने 1 मार्च 2022 को महाशिवरात्रि समारोह के अवसर पर उज्जैन में ग्यारह लाख इकहत्तर हजार दिए जलाकर नया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया और इस तरह से पिछले वर्ष नवंबर में दीपावली के मौके पर अयोध्या में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा नौ लाख इकतालीस हजार दियों का रिकॉर्ड तोड़ दिया गया। राज्य सरकार के संस्कृत विभाग ने उज्जैन में मोक्षदायिनी शिप्रा नदी के किनारे शिव ज्योति अर्पणम नामक एक भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस यानी कि महिला अधिकार आंदोलन का एक बड़ा हिस्सा है, जो लैंगिक समानता, प्रजनन अधिकार और महिलाओं के खिलाफ हिंसा और दुर्व्यवहार जैसी मुद्दों पर ध्यान आकर्षित करता है। इसके अलावा महिलाओं के प्रति सम्मान, प्रशंसा और प्यार को दर्शाते हुए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को महिलाओं के आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक उपलब्धियों के उत्सव के तौर पर मनाया जाता है। इसी क्रम में इसी क्रम में 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति ने वर्ष 2020 और 21 के लिए विभिन्न क्षेत्रों की 29 हस्तियों को प्रतिष्ठित नारी पुरस्कार से सम्मानित किया। प्रत्येक विजेता को पुरस्कार के रूप में प्रमाण पत्र और 2 लाख रुपए की नकद राशि दी जाती है। इसी क्रम में मध्य प्रदेश की बैगा चित्रकारी के लिए पूरी दुनिया में पहचान बनाने वाली 80 वर्षीय जोधैया बाई बैगा को नारी शक्ति सम्मान से सम्मानित किया गया। पोलैंड की कोरोलिना बिलावस्का ने मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब अपने नाम कर लिया है। जमैका की टोनी एन सिंह ने उन्हें ताज पहनाया। प्यूर्टो रिको के सेंट जुआन में आयोजित इस प्रतियोगिता में अमेरिका की श्री सैनी पहली रनअप रही। वहीं अफ्रीकी देश आइवरी कोस्ट की ओलिविया येस तीसरे स्थान पर रहीं। इस प्रतियोगिता में वाराणसी की मनसा ने भारत का प्रतिनिधित्व किया था, लेकिन वह फाइनल में अपनी जगह नहीं बना सकी। हालांकि वह सेमीफाइनल तक पहुंचने में जरूर कामयाब रही।
हरियाणा के प्रसिद्ध 35वें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय हस्तशिल्प मेले का आयोजन 19 मार्च से 4 अप्रैल तक चला। इस बार इस मेले की थीम जम्मू कश्मीर थी। मशहूर अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला यानी सूरजकुंड का मेला, जो कि पूरे भारत के हजारों शिल्पकारों को अपनी कला और उत्पादों को व्यापक दर्शकों के सामने प्रदर्शित करने में मदद करता है। कोविड 19 महामारी के कारण 2020 और 2021 में इस मेले का आयोजन नहीं किया गया था। यह मेला दुनिया भर से आगंतुकों को आकर्षित करता है और इस साल मेले में 30 से अधिक देशों ने भाग लिया, जिनमें Uzbekistan, Mozambique, Afghanistan, Ethiopia, Tanzania, Zimbabwe, Uganda, Namibia, Sudan, Nigeria, Senegal, Angola, Ghana, Thailand, Nepal, Sri Lanka, Iran और मालदीव आदि शामिल रहे। इस प्रकार सूरजकुंड मेला अद्वितीय है क्योंकि यह भारत के हस्तशिल्प, हथकरघा और सांस्कृतिक ताने बाने की समृद्ध और विविधता को प्रदर्शित करता है। यह दुनिया का सबसे बड़ा शिल्प मेला है। शिल्प कला एवं संस्कृति के लिए प्रसिद्ध आगरा के ताज महोत्सव का आयोजन ताजमहल के निकट शिल्प ग्राम में 20 से 29 मार्च 2022 को आयोजित किया गया। देश के विभिन्न भागों के शिल्पियों एवं कलाकारों ने अपनी कलाओं का प्रदर्शन इस महोत्सव में किया। आज़ादी के 75वें अमृत महोत्सव के अंतर्गत केंद्र सरकार के सांस्कृतिक मंत्रालय के तत्वावधान में 10 दिवसीय लाल किला महोत्सव भारत भाग्य विधाता के नाम से आयोजित किया गया। दिल्ली के लाल किले में 25 मार्च से 3 अप्रैल तक इस समारोह को संपन्न किया गया। इसी क्रम में आज़ादी के 75वें अमृत महोत्सव के तहत 26 मार्च से 3 अप्रैल 2022 तक 12वें राष्ट्रीय सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में किया गया। 26 मार्च 2022 को रात साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक दुनिया भर में अर्थ आवर मनाया गया। यह हर साल मार्च के आखिरी शनिवार को 185 से अधिक देशों में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य पृथ्वी को कार्बन मुक्त करने के प्रयास में लोगों को एकजुट करना है। अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित डॉल्बी थिएटर में 27 मार्च 2022 को आयोजित समारोह में चौरानवेवीं एकेडमी अवार्ड्स यानी ऑस्कर 2022 के विजेताओं की घोषणा की गई। सियान हैडर द्वारा निर्देशित फिल्म कोडा बेस्ट पिक्चर का ऑस्कर पुरस्कार जीतने में कामयाब रही। प्रमुख विजेता इस प्रकार हैं। बेस्ट पिक्चर्स में CODA, best actor Will Smith, best actress Jessica Chastain, best international feature film का अवार्ड ड्राइव माई कार जो कि जापान की है को दिया गया। एकेडमी अवार्ड यानी ऑस्कर अवार्ड प्रतिवर्ष Academy of Motion Pictures Arts and Sciences द्वारा प्रदान किया जाता है।
ऑस्कर अवार्ड सिनेमाई उपलब्धियों में उत्कृष्टता के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय मान्यता है। हर साल 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस मनाया जाता है। रंगमंच मनोरंजन का सबसे पुराना माध्यम है। खासकर बात करें हमारे देश की तो आप जानते ही हैं कि हम लोग मनोरंजन और कला के प्रति बहुत दीवाने हैं। पहले सिनेमा नहीं होता था, तब एंटरटेनमेंट के लिए लोगों के पास थिएटर ही एकमात्र विकल्प था। विश्व रंगमंच मनाने का महत्वपूर्ण उद्देश्य रंगमंच के प्रति लोगों में दिलचस्पी पैदा करना है और इससे जुड़े लोगों को सम्मानित करना है। कहा जाता है कि भारत के महान कवि कालिदास जी ने भारत की पहली नाट्यशाला में मेघदूत की रचना की थी। भारत की पहली नाट्यशाला अंबिकापुर मध्य प्रदेश में रामगढ़ की पहाड़ी पर स्थित है, जिसका निर्माण कालिदास जी ने ही किया था। वैसे भारत में रंगमंच का इतिहास आज का नहीं है, बल्कि सहस्रों वर्ष पुराना है। पुराणों में भी रंगमंच का उल्लेख यम, यमी और उर्वशी के रूप में देखने को मिलता है। भारतीय नाट्य शास्त्र को शास्त्रीय रूप देने का कार्य भरत मुनि जी ने किया था। पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में विलियम शेक्सपियर ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर लंदन में एक थिएटर की स्थापना की थी और इसका नाम रखा था ग्लोब थिएटर। आज दुनिया भर में नाट्य कर्मियों के लिए यह थिएटर मानो एक तीर्थ स्थल बन गया है। साहित्य के भीष्म पितामह विलियम शेक्सपियर का ग्लोब थिएटर अपनी गौरवपूर्ण विरासत को माथे पर सजाए लंदन में बड़े शान से खड़ा है। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने भारत की 29 प्राचीन धरोहरें भारत को लौटाई। इन कलाकृतियों में सदियों पुरानी मूर्तियां, चित्रकला एवं तस्वीरें शामिल हैं, जिनमें से कई नौवीं दसवीं शताब्दी की हैं और उनका संबंध भारत के विभिन्न हिस्सों से है। इन कलाकृतियों में बारहवीं सदी के चोला कांस्य, राजस्थान की ग्यारहवीं बारहवीं सदी की जैन मूर्तियां, गुजरात की बारहवीं तेरहवीं सदी की बलुआ पत्थर से निर्मित देवी महिषासुर मर्दिनी की मूर्ति और अठारहवीं उन्नीसवीं सदी की चित्रकारी और शुरुआती दौर की जिलेटिन चांदी की तस्वीरें शामिल हैं। इन प्राचीन कलाकृतियों को भारत को लौटाने की विशेष पहल के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन को धन्यवाद दिया। बोधगया में भगवान बुद्ध की शयन मुद्रा में दुनिया की सबसे लंबी प्रतिमा बन रही है, जिसका निर्माण बुद्धा इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन द्वारा किया जा रहा है। यह प्रतिमा बोधगया के जानी बीघा गांव में बनाई जा रही है, जिसकी लंबाई 100 फीट, ऊंचाई 30 फीट और चौड़ाई 24 फीट होगी। इस प्रतिमा का निर्माण 2019 में शुरू हुआ और फरवरी 2023 में यह बनकर तैयार होगी।
भगवान बुद्ध को बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, जहां से उनके प्रवचन और संदेश दुनिया के कोने-कोने में फैले थे। भगवान बुद्ध की यह शयन मुद्रा की प्रतिमा है और बुद्ध ने इसी मुद्रा में अपना अंतिम उपदेश भी दिया था और फिर 80 वर्ष की अवस्था में कुशीनगर में महानिर्वाण की प्राप्ति हुई थी। इस प्रतिमा का निर्माण कोलकाता के प्रसिद्ध मूर्तिकार मिंटू पाल कर रहे हैं। तो फिर आज बस इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में नए कला घटनाक्रम के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।